Welcome everyone. आज का हमारा प्रश्न है कि LAHSA KI ओर पाठ में लेखक को भिखारी के वेश में तिब्बत की यात्रा क्यों करनी पड़ी? पाठ में यह बताया गया कि तिब्बत पहाड़ों में निर्जन स्थान अधिक हैं। निर्जन स्थान कौन से होते हैं? जहाँ पर लोग बहुत ही कम मात्रा में पाए जाते हों और लोगों का आवागमन है ही नहीं, इसलिए वहाँ पर लूटपाट और हत्या का भय बना रहता है। ज़्यादातर हत्याएं धन और रुपए पैसे लूटने के लिए की जाती हैं। तो लेखक ने डाकुओं से बचने के लिए भिखारी का छद्मवेश, छद्मवेश कहा जाता है जिसमें आप अपने रूप को छिपा करके किसी और के वेश को धारण करते हैं, तो छद्मवेश में अपनी यात्रा की थी। जब भी लेखक के सामने कोई भयानक दिखने वाला व्यक्ति आता तो वह दया दया, दया करो दया करो, एक पैसा मुझे दो कहकर भीख मांगने लगता। और इसलिए यहाँ पर यह स्पष्ट दिखाई देगा कि लेखक ने अपने जान माल की सुरक्षा के लिए यह उपाय किया था। इसी तरह के और प्रश्नों की जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी आपको प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you for watching.